काचही बाँस के बहंगिया बहंगी लचकत जाए। पेन्ही ना बलम जी पियरिया बहंगी घाटे पहुँचाए। सब दिन उगै हो दीनानाथ आहे भोरे भीन सारा। आय किया कैल हो हो दीनानाथ। केलवा के पात पर उगेलन सूरज मल झाके झुके। केलवा के पात पर उगेलन सूरज देव झाके झुके। से करेली छठ बरतिया से झाके झुके।
छठ हिंदुओं के आस्था का पर्व है और आजकल छठ को बिहार के अलावा विदेश और पूरे देश में मनाया जा रहा है। पहले छठ को सिर्फ और सिर्फ बिहार में मनाया जाता था, लेकिन आज सभी लोग इस पर्व को विदेशों में भी मना रहे हैं। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़ी हैं Shikha Singh Rajput, जो कि एक गायिका हैं और इनके जीवन में छठ का क्या महत्व है और ये छठ को किस नज़रिए से देखती हैं, हम इनसे बात करते हैं। कैसी हैं आप?
बहुत अच्छी हूँ और सबसे पहले तो आपका धन्यवाद, आपके चैनल से जुड़े तमाम दर्शकगण को मेरा प्रणाम है।
मैं सबसे पहले छठ की गीत से शुरुआत करूंगी क्योंकि छठ एक आस्था का पर्व ही नहीं, इमोशन का भी पर्व है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा एक इसी तरह का मैं मतलब भावनात्मक गीत रख रही हूँ शारदा सिन्हा जी का।
चदरा घारी जब देखिले हो दीनानाथ कौना संकट पड़ले तोहार। चदरा घारी जब देखिले हो दीनानाथ कौना संकट पड़ले तोहार। नैना संकट पड़ले मोरा हो दीनानाथ ओहिला के बरुआ धैले ठार। आठ ही काठ के कोठरिया हो दीनानाथ रूपे छान लागल केवार।
इस गाने का मतलब क्या है शिखा जी? क्योंकि जब हम लोग छठ का गाना सुनते हैं ना तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
बिल्कुल सही कहा जो कि छठ अ, का मतलब ही है कि पूरे फीलिंग्स जब तक आपका वो उस गीत में फीलिंग्स नहीं दिखेगा तो मतलब छठ का गाना अधूरा लगता है। इसमें यही मतलब है कि जो अ, जिसके पास अ, जो अंधा व्यक्ति होता है, जिसके पास आँख नहीं है, तो किस तरह से उम, छठी मैया का वो आराधना करते उसका माँग कर रहे हैं और वो संकट को हाँ, संकट को किस तरह से दूर और बहुत सारे गाने के माध्यम से है कि भई किस तरह से और ये स होता भी है।
पूरा भी करती है।
हमारे माँ-बहनें जितने भी हमारे बिहार में महिलाएँ हैं या फिर हमारे जितने भी बड़े-बुज़ुर्ग हैं, सबों का कहना है मैं अभी छठ की नहीं हूँ, बट आस्था बहुत है क्योंकि मैं देखती हूँ जो माँ से किस तरीके से आस्थापूर्वक साल में एक बार आता और वो कि हे च रा राणा माँ, हे दीनानाथ ये चीज़ करिएगा मेरा पूरा, तो आप मतलब ये सूप उठाएँगे, मन्नत भी माँगा जाता है और पूरा होता है तभी मन्नत। कोई-कोई तो शौक से करते हैं, कोई-कोई पूरा होने के बाद एक नहीं 5-5 सूप, डाली ये सब उठाते हैं, तो कहीं न कहीं आस्था है और वो पूरा होता है, तो
हुँ, हुँ, हुँ। तो हमने तो आज तक छठ नहीं किया क्योंकि कुँवारी लड़कियाँ तभी छठ करती हैं जब उनका मन्नत हो, ज़्यादातर लोग शादी के बाद ही करते हैं और आपने भी छठ नहीं किया अभी तक।
हाँ, हमने भी बिल्कुल इच्छा होता है।
इच्छा होता है कभी कि छठ करें?
मम्मी अ, के जाने के बाद एकदम वो कमी खलता है और मतलब ऐसा होता है जैसे कि अ, कुछ है नहीं, सब तरफ लाइट है, बाजे बज रहे हैं अ, छठ का ग गीत हो रहा है, सब कुछ हो रहा है बट वो फ कमी बहुत खलता है। मतलब जैसे कि जित हाँ, जितना होता है ना कि आप सोच लीजिए ना कि माँ का तो कमी हर किसी के के लाइफ़ में होता है, लेकिन होता है ना कि कुछ और चीज़ याद आ गया तो मम्मी का बहुत ज़्यादा याद है।
जब घर में नहीं होता है तो सूना-सूना लगता है। बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन छठ के समय स्पेशली जो स्टार्ट होता है दिवाली के बाद के समय, उस समय से लेकर के जब तक छठ होता है, तो जैसे लग रहा है लगता है उस समय कि अ, बहुत बड़ा चीज़ नहीं है या फिर खो गया है कुछ, तो वो फ़ीलिंग आता है।
देखिए, ये पर्व जिसके भी घर में होता है एक अलग अ, रौनक होता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
हाँ।
चाहे इस पर्व की शुरुआत ही गीत से होती है, चाहे वो खरना हो, नहान-खान हो, पहला अर्घ हो, दूसरा अर्घ हो, तो और या फिर उसकी ब प्रसाद भी जो हम लोग बनाते हैं उस दौरान भी गीत गाया जाता है। तो खरना के दिन जो गीत गाया जाता है आपको याद है?
हुँ, हुँ। देखिए, खरना के ना बचपन से तो मैं शारदा सिन्हा जी के गीतों को सुनती आई हूँ। दादी लोग बहुत गा उस समय गीत संगीत से कोई लेना-देना था नहीं। सुनते थे दादी अपना गा रही है, बुआ लोग आती थी और छठ के उम, छठ के दिन पहले से साल भर से वेट रहता था क्योंकि 2 अंकल मेरे पटना में रहते थे, बुआ थी 3-3 पापा थे, सब लोगों का एक जगह होना और हम लोग भी साल भर में वो क गाँव अगर जाते थे तो यही एक समय होता था जिसमें 5-7 दिन गुज़ारते थे। नहीं तो 1 दिन 1 घंटे के लिए गए और फिर आ गए बैक टू सहरसा में रहते थे उस टाइम में। तो ऐसा होता था, तो उस समय का गाना खरना के वक़्त में शारदा जी का गाया हुआ बहुत सारा गाना है जो उसमें से मैं आपको अ, सुनाती हूँ। जैसे हाँ, केलवा के पात पर उगेलन सूरज मल झाके झुके, केलवा के पात पर उगेलन सूरज देव झाके झुके, से करेली छठ बरतिया से झाके झुके,
हम तो से पूछेली छठियाए बरती या से केकरा लागी। हम तो से पूछेली छठियाए बरती या से केकरा लागी। से करेलू छठ बरती या से केकरा लागी। हमरो जे बेटवा कवना ऐसन बेटवा से हुनके लागी। से करेली छठ बरती या से हुनके लागी। से करेली छठ बरती या से हुनके लागी। ये सब गीत हम दादी लोग को देखते थे, अपना गा रही है, गेहूँ चुना रहा है, मतलब हर हाँ स्टार्टिंग हो दिवाली के बाद से छठ के गीत घर में।
ठेकुआ बन रहा है।
उस समय इतना वो नहीं था कि भाई लाउड स्पीकर बज रहा है या कुछ ये हो रहा है, वो सब कुछ नहीं था।
तैयारियों में लोग लग जाते हैं।
बस हम लोग छोटे दौड़ते रहते थे, देखते थे कि बस एक झुंड बन गया है, बुआ लोग हैं, सब लोग हैं, और बड़ा मज़ा आता था। मतलब जो वो चीज़ अब मिलता कहाँ है, अब वो ना तो हाँ अब ना तो वो पारिवारिक माहौल देखने को मिलता है कहीं पे भी, और ना ही वो जिस तरह का एक दूसरे से जो लगाव था, चाहे कितना भी गुस्सा हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो, सब खत्म हो जाता था।
बहुत अच्छा सब अपना-अपना करने लगे। लेकिन इस पर्व में एक साथ आना ही आना है।
हाँ, सब खत्म होके सब लोग मनमुटाव रहे, कुछ भी नहीं, छठ है जाना है। एक
एक और गीत है जो बिहार के अलावा यूपी आप किसी भी घाट पर चले जाइए या महिला जब घर से निकलती है पहला अर्घ देने के लिए तो भी गाती है काचा ही बाँस के बहंगिया। ये गीत एक बार सुनाइए।
जी जी। अ, बहुत ही बेहतरीन गीत है और ये मतलब छठ का मतलब ही इस गीत से है। हम्म, काचही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए।
काचही बांस के बहंगिया बहंगी लचकत जाए।
पेन्ही ना बलम जी पियरिया, बहंगी घाटे पहुँचाए।
पेन्हिना बलम जी पियरिया बहंगी घाटे पहुँचाए।
बाट जे पूछला बटोहिया, बहंगी केकरा के जाए।
बाट जे पूछला बटोहिया बहंगी केकरा के जाय।
तू त आन्हरा होबे रे बटोहिया, बहंगी छठी माई के जाए, बहंगी छठी माई के जाए।
तू त आन्हरा होबे रे बटोहिया बहंगी छठी माई के जाय बहंगी छठी माई के जाय।
अच्छा इस पर्व को लेके कहा जाता है कि जो लोग मन्नत करते हैं वो कोसी भरते हैं और उनकी मन्नत भी पूरे हो जाते हैं। ज़्यादातर वैसी महिला जिनके बच्चे नहीं होते हैं, जो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो इसको लेकर क्या कहिएगा, इसमें कितनी सच्चाई होती है?
देखिए, सच्चाई है तभी तो ये आस्था का पर्व कई सालों से मन रहा है और बिहार में इतना ये पर्व फेमस है कि आ, वो चीज़ को देखते देखते अब तो क्या हिंदू क्या मुस्लिम, हम तो हम देख रहे हैं कि मुस्लिम समाज की हाँ मुस्लिम महिलाएँ भी इस छठ बाकी सब में भले ना करें लेकिन छठ में बहुत लोग को शामिल होते मैं देखी हूँ और बहुत ही भाव से करते हैं।
मुस्लिम महिलाएँ भी कर रही हैं। हाँ।
और इवन कि बिहार छोड़ दीजिए, बिहार के बाहर बाहर भी अब लोग इसका
मतलब पहले होता था ना कि टीवी सीरियल वगैरह में कि देखें करवा चौथ देखें तो बाहरी परंपरा है तो बिहार में उसको अडॉप्ट किया है, कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन अब है क्या कि अब छठ को हर जगह के लोग करना चाहते हैं, कुछ तो बात है, कुछ तो शक्ति है और है तभी तो लोग सूप गछ रहे हैं। अब मन्नत पूरा हो रहा है लोग को तो एक के जगह पाँच सूप दस सूप करते हैं।
भाई बिहारियों में ताकत है ना, बिहारियों में इतना ताकत है कि छठ को विदेशों में पहुँचा दिया लोग।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, बिहारियों में बिहारियों में बहुत सिर्फ छठ नहीं, छठ के अलावा
पहले लोग जानते नहीं थे कि छठ क्या है। जब आप बाहर काम करते थे और छठ के दिनों में छुट्टी लेने जाएँगे तो उनका मालिक बोलता था क्या है छठ, क्यों जाना है छठ में घर।
बिल्कुल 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 सही कहा।
लेकिन आज लोग छठ के नाम पे पहले ही बोल देते हैं कि भाई जाओ तुम बिहारी हो, तुमको रोक नहीं सकते।
ये ये बिल्कुल, ये एक ऐसा अ, पर्व है, एक आस्था का पर्व है जिससे हर लोग अगर जिसके मन में भावना नहीं भी होगा, पूजा पाठ कोई आस्था नहीं भी हो, उसे भी मजबूर होना पड़ता है कि भाई छठ है, मतलब डर के रहना पड़ता है, तो वो दिखता है हमारे वो उस पूजा में, हमारे उस आस्था में, हमारे इस पर्व में, जो सबको मजबूर होके झुकना पड़ता है।
तो चलते चलते एक और गाना सुना दीजिए, इसी के साथ हम समापन करेंगे।
हाँ बिल्कुल, अभी इस साल अ, अभी आज ही के दिन एक गाना रिलीज़ हुआ है यूट्यूब पे मैथिली में। अ, मैं उसके दो लाइन आपको सुनाती हूँ। सब दिन उगै हो दीनानाथ, आहे भोरे भीन सार, आय किया कैल हो हो दीनानाथ,
सब दिन उगै हो दीनानाथ, आहे भोरे भिनसार। आय किया कैल हो दीनानाथ,
एती एती बेर। सब दिन उगै हो दीनानाथ,
एती एती बेर। सब दिन उगै हो दीनानाथ,
हे वाहे भोरे भीन सार, आय किया भेलै हो दीनानाथ,
हे वाहे भोरे भिनसार। आय किया भेलै हो दीनानाथ,
हेती एती बेर।
इस गाने का अर्थ क्या है?
एती एती बेर।
आ, इस गाने का जस्ट शारदा सिन्हा जी भी गाई है, उसको मैथिली में कन्वर्ट किया गया। जैसे आ, सब दिन उगै छा मतलब सब दिन आप उगते हैं, उगै छा मतलब उगते हैं, आप सब दिन उगते हैं सवेरे भोरे भिनसर, और पर मतलब जो व्रती है बहुत देर से छठ के दिन और थोड़ा सा लगता है कि बहुत इंतज़ार करना पड़ जाता है।
हाँ।
सुबह के टाइम से इंतज़ार में है कि कब सूरज भगवान निकले और अर्घ देने का वक्त हो गया। तो वो इंतज़ार करते वक्त जो है भावुक हो करके, क्योंकि कट, बहुत कठिनाई, तीन दिन का पानी में, ठंड में पानी में खड़े रहना बहुत कठिन व्रत है ये। तो उस कंडीशन में वो एकदम भावुक होके कहते कि सब दिन तो उगते हैं आप सवेरे, आज किया मतलब आय किया भेला, मतलब आय किया भेले, हाँ आय किया भेले, मतलब आय मतलब कोना कैसे हो गया, किया मतलब कैसे हो गया आज लेट, इतनी इतनी देर, मतलब इत, इतना इतना देर क्यों हो गया, यही मीनिंग है इस गाने का।
आज अभी लेट क्यों कर रहे हैं? हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you so much.
तो आप Singer Shikha Singh Rajput को सुन रहे थे और छठ एक ऐसा पर्व है जो बिहार में बहुत ही ज़्यादा महत्व रखता है और छठ इमोशन का पर्व भी कहा जाता है। यही एक ऐसा पर्व है जहां उगते और डूबते दोनों सूरज को अर्घ दिया जाता है। धन्यवाद। आप शिखा सिंह राजपूत को सुन रहे थे। इनका गाना आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।